Hello Friends, DBMS सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Lecture 11 जिसमें हम पढ़ेंगे ER Diagram के बारे में ER Diagram का एक ये introductory lecture है जिसमें हम पढ़ेंगे समझेंगे कि ER Diagram क्या होता है Basically हम लोगों को कुछ basic बातें मालूम हैं जैसे कि हमें मालूम है data क्या होता है Data वो piece of information है जिसको कि हम अपनी application में store करने में interested हैं तो कोई भी application हम बना रहे हैं कोई भी software हम बना रहे हैं तो कुछ ना कुछ data होता है जिसको कि हम store करके रखना चाहते हैं अब ये data को हम store कहां करेंगे किसी permanent storage medium में जैसे कि हम hard disk में data को store करना चाहते हैं तो data store होता है in files, तो एक application, एक software से related सारा data store करने के लिए हमें may be एक से ज़्यादा files की जरूरत हो, for example हम चाहते हैं कि एक shopping mall का software बनाए या एक school management का software बनाए या coaching institute के management का software बनाए, तो कोई भी इस तरह का software imagine कर लिजे, हम library management system का software बनाना चाहते हैं, तो होगा क्या, इस software में हमें बहुत सारा data store करना होगा, for example library management system software के अंदर आपको books की details रखना होगी, आपको जो library के members हैं, maybe वो students हैं, तो students की information रखनी होगी, कौन सी book किस को issue की गई है, इसकी information रखनी पड़ेगी, तो वो तमाम informations हमको कहीं store करनी पड़ेगी, तो वो store करेंगे हम files में, now what is database, database वो जगे हैं, जहां पर हम अपने application का सारा data रखते हैं, तो physically तो database होता है collection of files, लेकिन logically हम उसको समझते हैं collection of tables, इस बारे में हम पिछले videos में काफी बात कर चुके हैं, तो मैं यहां पर अभी उस discussion में नहीं जाओंगा, आपको यह पता है कि जितने भी relational database management systems हैं, चाहे वो Oracle हो, या MySQL हो, या SQL Server हो, यह सभी relational database management system हैं, और इनके लिए, इनको जब हम use करते हैं, तो हमारा logical view यह बनता है, कि database is a collection of tables, तो database का मतलब हम लोग बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, अब जब भी कोई project बनाया जाता है, कोई software बनाया जाता है, तो उसको कई phases में, पूरी journey को divide किया जाता है, यानि हम पहले requirement gather करते हैं, उसको analyze करते हैं, फिर जो architectural design हैं, वो तयार करते हैं, हमें coding में क्या करना है, वो पूरी रूप रिखा तयार की जाती है, और उसके बाद जाके कहीं हम coding start करते हैं, फिर testing भी एक part है, implementation and deployment भी एक part है, maintenance भी एक part है, तो software life cycle में आप बहुत सारे phases देखते हैं, खास दोर पे वो phase जिसको हम बोलता हैं, designing, इस phase के अंतरगत बहुत सारे documents बनते हैं, लेकिन पूरी software development life cycle में, यह software engineering subject का topic है, तो पूरी software development life cycle में कई सारे phases हैं, और एक बहतरीन approach develop करने के लिए, पूरी प्रक्रिया को कई parts में divide किया गया है, और हर section में, हर phase में, हम कुछ काम करते हैं, और उसके document generate करते हैं, जो कि उस phase में किये गए काम को represent करता है, तो over the period of time, ऐसा हुआ है कि documentation की भी अपनी एक language तयार हुई है, तो यहाँ पे हर phase में कुछ diagrams बनाए जाते हैं, जिनके कारण हम बहतर तरीके से समझ पाते हैं कि उस phase में हमने क्या किया, और उसका इस्तमाल अगले phase में हम कर सकते हैं, इस language को हम बोलते हैं, UML, तो UML एक documentation की language है, और इस language ने कई सारे documents को अपनाया, उसमें से ER diagram भी एक document है, तो ER diagram basically हमें कब बनाना चाहिए, क्यों बनाना चाहिए, इस पे हम discussion कर सकते हैं, पर मैं आपको बताओं किसी भी application की backbone होती है database, यनि अगर आपका database सही नहीं बना है, तो पूरा application आपका fail हो जाएगा, आप उसको scalable नहीं बना सकते हैं, आप उसके अंदर बाद में easily modification नहीं कर पाएंगे, तो बहुत सारी जो आपकी functionalities हैं, वो बहुत बारी के से analyze करके में decide करना होता है, कि actual में हम अपने project में कितने data को manage करने वाले, और उस data को हम रखेंगे कैसे, तो उसका जो एक representation है, वो करने का तरीका होता है ER diagram, तो ER diagram में एक diagram है, diagrammatic representation है, of logical structure of the database, यानि हमारा जो database होगा, वो कैसा होगा, तो वैसे तो हम बोल रहे हैं, database is a collection of files, लेकिन RDB में software का perception क्या है, database is a collection of tables, तो कितनी tables बनेंगी, उन tables की बीच में आपस में क्या relationship होगा, tables के अंदर कितने columns होगे, उनके क्या नाम होगे, जिनको हम attributes भी बोलते हैं, तो ये सब कुछ हमें ER diagram से पता चल सकता है, तो हम लोग actual में database create करने से पहले, ER diagram बनाते हैं, so that हम उसको बार-बार analyze करके improve कर सकें, हम उसमें देख सकें कि जो हमारे project की requirement है, जो हमारे software की requirement है, वो साहे requirement इस database में पूरी हो रही है, या नहीं, या इसमें और कुछ modification करने की ज़रुवत है, तो ER diagram बनाकर हम database को represent करते हैं, कि database में ये ये चीज़ें होगी, तो basically ER diagram में ER का मतलब होता है entity relationship, तो entity relationship diagram या entity relationship model डिस्क्राइब करता है tables के बीच के relationship को, पीटर चेन ने ER diagram का concept सबसे पहले दिया था 1976 में, बाद में जाके उसे Charles ने और James ने कुछ और उसमें refinement करे, कुछ और concepts, principles उसमें add-on करे, आज ER diagram को जब हम बनाते हैं, तो उसके notations में थोड़ा बहुत variation हम लोग देखते हैं, अलग-अलग authors, अलग-अलग ER diagram के concept को बनाने वाले लोग रहे हैं, इन्होंने अपने notations provide करें, तो यहाँ पर यह diagram में कुछ notations ज़ादा famous हो गए हैं, कुछ एक community ज़ादा use कर रही है, कोई दूसरी community ज़ादा use कर रही है, तो यह आपकी personal choice है, कि आप किस तरह के notations use करना चाहते हैं, पर एक simple notation हम लोग यहाँ पर आज सीखेंगे, जो सबसे important चीज होती है ER diagram में वो होती है entity, entity को ही हम लोग सबसे पहले represent करने के बारे में सोचते हैं, entity क्या है, object क्या है, यह हमारे system की वो चीज है, जिसके बारे में हम information रखने में interested, तो for example, अगर मैं एक coaching institute का software सोचूँ, तो coaching institute में सबसे main entities क्या हैं, जिनके बारे में हमें information रखनी है, तो एक तो होगी student, student के बारे में हमें information रखनी है, तो student एक entity है, इसी प्रकार से faculty भी एक entity होगी, इसके लावा batch, course, यह सब entities हैं, जिनके बारे में हमें information रखनी है, अब student के बारे में क्या information रखनी है, student का नाम रखना है, उसका phone number रखना है, उसका address रखना है, उसका email ID रखना है, उसका semester रखना है, उसका college का नाम रखना है, तो यह सारी चीज़े student entity से जुड़ी properties हैं, जिनको हम attributes प्योलते हैं, attributes भी बोल सकते हैं, properties भी बोल सकते हैं, DBMS में जो ज़्यादा प्रचलित नाम है, वो है attribute, तो जिस भी entity की हम information रखना चाहते हैं, वो information, basically properties हैं, attributes हैं, जिनकी value रखने में हम interested हैं, तो अगर हम बात करें, faculty की तो faculty एक entity है, जिसके attributes होंगे, faculty name, faculty ID, faculty की salary, faculty की subject को पढ़ाती है, faculty का phone number, faculty का address, faculty का email ID, and so on, तो जितनी information हमें अपने software में रखना है, जिसको maintain करना चाहते हैं, जिसके हमें कोई जरूरत है processing में, तो वो information हम रखेंगे, batch, जैसे coachings में batches होते हैं, तो एक batch भी एक entity है, जिसके attributes हो सकते हैं, batch code होगा, batch के timings होंगे, batch की starting date होगी, batch के days होंगे, batch में कितने students हैं, batch को कौनसी faculty पढ़ा रही है, batch किस course का है, इस तरीके से batch के attributes होंगे, course के भी attributes होंगे, course का नाम क्या है, उसका syllabus क्या है, उसका duration क्या है, उसकी fees क्या है, ये सब course के attributes होंगे, तो इस तरीके से किसी भी system में, हम entities find out करते हैं कि किन entities के बारे में information रखनी है और उनके क्या attributes हैं जिनको हमें store करना है तो database is all about three things entities and attributes and their relationships मतलब entities के बीच के relationship अब यह जो attributes हैं काई तरह के हो सकते हैं जैसे हम बोलते हैं attributes atomic होते हैं या composite होते हैं अब atomic composite का मतलब क्या हुआ atomic मतलब एक value है उसमें और composite मतलब multiple values हो सकती है for example जैसे हम बात करें कि हमें address रखना है किसका मान लीजे कि मुझे student है तो मुझे student तो क्या हो गया entity का अब student के attributes क्या हो सकते हैं student का एक attribute हो सकता है name एक attribute हो सकता है for number एक attribute हो सकता है address ठीक है ना अच्छा एक चीज़ सोचिए यह जो address है यह attribute कैसा है यह attribute composite composite क्यों है यह composite composite इसलिए है क्योंकि इसमें कई सारी information है जैसे house number house number अलग कर सकते फिर इसमें lane होगी ठीक है lane के अलावा फिर apartment हो सकता है ठीक है इसमें city name होगा इसमें pin code होगा तो यह सारी information को मिला कर एक address बन रहा है तो यह address की जो value है वो atomic नहीं है यह composite है बहुत सारी values को मिल के बना रहा है इस तरीके से name में भी कई बार क्या होता है दो चीज़ों का combination ले सकते हैं जैसे की name and surname name भी हैस में आ रहा है surname भी आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ यह दो चीज़ों का combination हो गया name तो यह भी composite हो सकती atomic कैसे हो गए जैसे अब मैंने बोला age age भी एक information हो सकती ही जो हम इसके बारे में रखना चाहते है अब age की जो value है वो तो एक single value ही होगी तो वो atomic है atomic मतलब एक value ठीक है अच्छा दूसरा है single value and multi value अब single value और multi value का क्या मतलब है यह composite से अलग है composite तो क्या है दो अलग-अलग information को मिला कर दो यह दो से ज़ादा अलग-अलग information को मिला कर अगर information बन रही है तो वो composite है लेकिन जैसे फोन नंबर है तो phone number क्या हो सकता है multi valued हो सकता है जैसे मेरे पास एक mobile number भी है और मेरे पास दो mobile's है तो दो mobile number है मेरे पास और एक landline number भी है तो ये तीन अलग-अलग informations हैं लेकिन सारी है phone number से ठीक है तो ये भी एक phone number ये भी एक phone number है यहाँ पर composite में क्या हो रहा था composite में ये जो अलग-अलग information ये मिलकर एक address बन रहा है name में भी name और surname मिलकर name बन रहा है जबकि phone number में ये तीनो information मिलकर एक phone number बन रहा है ऐसा नहीं है बलकि यहाँ पर ये phone numbers हैं ये अलग-अलग हमने more than one value एक phone के अंतरगत रख लिए तो ये multi-valued कहलाता है इसके opposite हम कहेंगे single-valued जा अगर single-value रखी जा रही है तो इस तरीके से कई बार attributes होते हैं stored और derived ऐसा भी हो सकता है कि हम कुछ information store करके रखें जैसे मुझे student का result रखना ठीक है result क्या है result है कितने उसने attempt करे questions ठीक है कितने right हुए कितने wrong हुए ठीक है अब जो net score है net score मैं store नहीं कर रहा हूँ बलकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैंने ये तीन information रख लिए attempt, right और wrong तो मुझे net score को store करने की जरूवत नहीं क्योंकि जब भी मुझसे net score मांगा जाएगा मैं एक simple formula रखके calculate कर लूँगा for example एक correct answer पे मुझे तीन marks देने है और एक wrong पे एक marks cut करना है 3R-W क्या हो गया? formula हो गया net score का तो ये जो attribute है ये attribute basically हम store नहीं कर रहे हैं लेकिन जब जरूद पड़ेगे हम निकाल लेंगे इसको बोलते हैं derived attribute इसकी value हम सीधे सीधे feed नहीं कर रहे है ठीक है database में हम इसको store भी कर सकते है लेकिन इसकी जो value आ रही है वो कहां से आ रही है वो value इन तीन values से आ रही है attempt, right और wrong इन से हमारा net score निकल रहा है तो net score कैसा attribute हो गया ये derived हो गया अब ये हमारे को तैय करना है कि ये table में column बनाना है या नहीं बनाना है दौनों काम हम कर सकते है इसके अलावा null valued भी हो सकते है attribute जैसे की हो सकता है किसी का phone number ना हो तो उस जगे पर value चली जाए null या email id भी हम रखना चाहते है email id नहीं है उसका तो हम null रख सकते है तो null valued भी हो सकते है attributes then key attributes key attributes मतलब कुछ खास तरह के attributes है जिन से की हम खास तोर पर मानते है कोई खास उस पर constraint apply होता है for example मैं कहता हूँ कि name must be unique हलागी ऐसा student की case में तो नहीं होगा लेकिन हाँ कहीं हम account बना रहे हैं और account में username है और username unique रहना चाहिए तो unique क्या हो गया एक constraint हो गया तो ये हमने जब impose किया कि भई नाम जो है वो repeat नहीं हो सकता दो लोगों का नाम same नहीं हो सकता तो हमने इस पर unique constraint लगा दिया कई बार जैसे इसमें एक और attribute हो सकता था role number तो role number यहाँ पर एक primary की attribute है क्यों क्योंकि हर student का हो सकता है नाम match कर जाए दो लोगों का नाम match कर जाए हो सकता है एक ही घर से दो बच्चे हों तो address भी match कर जाए phone number भी उन्होंने अपने parent कर दिया है तो वो भी same हो जाए age भी same हो सकती है कई सारे student की तो हम दो अलग-अलग student के data में तो जब match नहीं करेगे तो role number एक ऐसा ऐसी attribute हो गया जिससे कि हम पूरे data को uniquely identify कर सकते है तो अगर मेरे पास बहुत सारे students का data है और मुझे role number बताते हो तो मैं particular एक ही data आपको निकालके दे पाऊंगा और अगर आप मुझे name बताते हो तो बहुत सारे लोगों का नाम same हो सकता है आपने का कि राहुल का data दीजिए तो अब हो सकता है बहुत सारे student हो जिनका राम राहुल हो तो role number एक ऐसी information होगी जो primary की attribute कहलाएगी इस table में तो हमें समझ में आया है कि attributes कई परकार के होते हैं तरह की definition होती है और इसके में बहुत detail में जाया जा सकता है अभी लेकिन हमने ER diagram को simple बनाने के लिए कुछ थोड़े सा attributes के बारे में समझा है ER diagram जब हम बनाते हैं तो इसमें कुछ symbols यूज किये जाते हैं कुछ diagram हम बना रहे हैं तो यह rectangle shape हम use करते हैं entities को represent करने के लिए entities basically tables है तो जैसे मैं अगर एक software बनाता हूँ coaching institute के लिए तो मैं मानता हूँ कि एक entity होगी student तो मैं diagram में एक rectangle बनाऊँगा और इसके अंदर लिख दूँगा student ठीक है फिर मुझे लगा एक entity होनी चाहिए batch तो मैंने लिख दिया batch फिर मैंने का एक entity होनी चाहिए course तो मैंने course नाम से एक entity बना लिए इसी तरीके से मैंने का एक entity होनी चाहिए faculty तो faculty नाम से भी एक rectangle box बना लिए जो कि entity को represent कर रहा है तो इस diagram में जितने rectangles दिखाई दे रहे हैं वो entities को represent कर रहे हैं दो entities के बीच में relationship हो सकता है इस relationship को हमें diamond box से denote करना होता है तो जैसे student और batch में कुछ relation हो सकता है obviously relation है क्योंकि student batch को belong करता है तो हम इस तरीके से diamond shape यहां बीच में बना देते हैं और दौनों के बीच में connection कर देते हैं अब यह connection जो हमें किया तो यहां पर हमें कोई verb लिखनी होती है जो actual में इन दौनों के बीच के relationship को depict करेगी तो student belongs to a batch कुछ भी आप यहां पर ऐसी verb लिखिए जिससे समझ में है student belongs to a batch तो हम यहां लिक रहे हैं belongs ठीक है तो belongs to तो student belongs to a batch ठीक है फिर course और batch के बीच में भी कुछ relationship हो सकता है क्योंकि जो batch बंता है वो किसी एक course का होता है तो यहां पर इन दोनों के बीच में भी relationship है batch for course तो batch जो है वो किसी course के लिए फिर faculty और batch का भी relation हो सकता है तो हमने कहा एक और मना लेते हैं ठीक है और यह यहां से related है यहां पर बोलते हैं faculty teaches teaches in a batch तो इस तरीके से हम relationship भी बनाते हैं तो relationship को हम denote करते हैं diamond box से फिर हम attribute को denote करते हैं oval shape से यह कैसे होता है जैसे student के अंदर बहुत सारे attributes हैं तो हमने एक attribute बनाया let's say roll number ठीक है फिर एक attribute बनाते हैं phone number तो हमने लिखा phone number तो इस तरीके से oval shape में हमें इसको बना रहे हैं और और भी इस तरीके से काफी सारे attributes इसके अंदर हो सकते हैं जैसे की name हैं जितने attributes मुझे सारे लिखने जगे कम पढ़ रहे हैं तो भी लिखने है तो ये diagram में ये पता चलेगा कि एक entity से related कितने attributes हैं ऐसे ही सभी में होंगे जैसे batch में होगा batch code या batch id तो batch id जो हर एक batch को uniquely represent करेगा इसी तरीके से batch का कुछ time होगा days होंगे अभी मैंने सारे नहीं लिखे हैं दियान रखेगा आपको सारे बनाने course में भी कुछ होगा जैसे course id ठीक है और हो सकता है syllabus चीक है fees तो इस तरीके से बहुत सारे इधर भी होंगे faculty में भी होंगे तो let's say faculty name faculty id फिर faculty salary salary तो इस तरीके से कई सारे attributes इसके भी होंगे कुछ और भी तरह के symbols होते हैं जैसे अगर weak entity है जिसमें primary की नहीं होती है वो weak entity होती है तो उसको double line से ऐसे denote करते हैं अच्छा foreign की और primary की यह क्या है तो जैसे student और अच्छा student को देखे student में कौन है primary की role number तो इस पर आप underline कर दीजे यह underline denote करेगा कि यह primary की है ठीक है इसी तरीके से batch table के अंदर batch id primary की है वो attribute जिससे की उस table के records को uniquely identify किया जा सके यहां जैसे course id यहां पर जैसे faculty का id तो जो जो attribute इस तरह के हैं उन पर underline करेगा एक entity के लिए ऐसा एक ही attribute होगा जिस पर आप underline करोगे आचा ऐसा भी हो सकता है कि foreign की हमें बनानी हो अब foreign की कैसे बनानी होगी जैसे एक batch में कई सारे students हैं और एक student भी कई सारे batches में हो सकता है तो student और batch के बीच में जो relationship है ये भी एक table बननी चाहिए इस table के अंदर एक attribute रहेगा row number और एक attribute रहेगा batch id आप देख सकते हैं कि ये attribute batch table से लिए गया है और ये attribute student table से लिए गया है अगर आप समझ पा रहे हैं तो यहाँ पर इसलिए ऐसा किया जा रहा है क्योंकि एक student कई सारे batches में हो सकता है अब इसको properly समझने के लिए एक छोटा सा example आप देखिए मालीजे हमारे पास students है S1, S2, S3 ऐसे कई सारे students हैं ये मैंने let's say rule number लिखे हुए है सबका कुछ नाम होगा phone number होगा सारे details होगा ऐसी कुछ और batches हैं like batches है B1, B2 दो batches चल रहे हैं तो student table में ये तीन records है और batch table में ये दो records है अब ये जो S1 student है हो सकता है ये B1 batch में हो और साथ में ये B2 batch में भी पढ़ता है जबकि S2 B1 batch में ही पढ़ता है और S3 ये B2 batch में पढ़ता है आप देख रहे हैं कि student की information student table में batch की information batch table में लेकिन student और batch की combination को अपन एक अलग table में रखना चाहेंगे क्योंकि S1 एकी batch में हो ये नहीं है यहाँ S1 B1 batch में भी है B2 batch में भी है तो ये information में student table में तो नहीं रख सकता क्योंकि student table में अगर मैं batch की information रखूँगा तो S1 वाली row में या तो मैं B1 लिख पाऊँगा या B2 लिख पाऊँगा इसी तरीके से batch table के अंदर भी मैं student की information नहीं रख सकता है क्योंकि एक batch में बहुत सारे students है तो एक row के अंदर मैं जब batch की information रख रहा हूँ तो उसमें किसी एक student की information रख पाऊंगा ज़्यादा ज़्यादा तो हमने उसका तरीका यह निकाला कि बीच में एक और table बना लेते हैं और दोनों की primary की इस table में रख लेते हैं अब इस table से मुझे यह पता चल जाएगा कि कौन सा student की इस batch में है तो यहाँ पर student का row number भी है और यहाँ पर batch का id भी है तो इस नए table में student का row number foreign की है तो इसको मुझे dashed underline से denote करना है और यह इस table में तो foreign की है foreign की क्यों है? क्योंकि actual में किसी और table की primary की है तो student table में रोल number primary की है तो वही की अगर मैंने दूसरे table में use करी है तो वो foreign की है foreign की repeat हो सकती है लेकिन student table के अंदर रोल number repeat नहीं हो सकता है क्योंकि वो primary की है तो जब एक ही student कई सारी information से attached है तो आपको ऐसा करना पड़ेगा इस तरीके से batch table में batch ID primary की है तो वो repeat नहीं हो सकती लेकिन ये बीच में जो table है उसमें batch ID repeat हो सकता है जैसे कि ये B1 भी repeat हो रहा है B2 भी repeat हो रहा है तो इसलिए batch ID यहाँ पर foreign की होगा तो इसको हमें dashed line से denote करना है तो ये तो हमारे notations हैं notations और भी हैं लेकिन बहुत detail में अगर जाना चाहे हैं तो जा सकते हैं अभी ये basic introduction lecture है तो इसमें इतना sufficient होगा और basic बनाने के लिए इतने से काम आपका चल भी जाएगा एक और important चीज़ होती that is called cardinality दो entities की बीच में जो relationship है उसमें cardinality भी हमें show करनी होती हैं अभी क्या होती है इसको समझते हैं जैसे यहाँ पर हम student और batch की बारे में समझे तो एक student कई सारे batch में हो सकता है मैं इसको एक separate diagram से आपको समझाता हूँ मा लिजे एक table है student नाम की और एक table है batch नाम की तो मैंने जैसे आपको बताया कि यहाँ पर कई सारे students है यहाँ पर कई सारे batch जैसे हैं अब आप इनकी बीच में relationship बताइए relationship majorly क्या होता है या तो one to many होता है या फिर many to one भी वोई बात है दूसरे direction से देख रहे हैं बस आप one to one होता है relation या फिर many to many होता है आप यह तीन major माल लें हलाकि इसमें भी और bifurcation कर सकते हैं लेकिन तीन major है तो student एक student एक से ज़्यादा batches में हो सकता है देखिये यह से भी map है और S1 हो सकता है B2 batch में भी हो और एक batch में हो सकता है एक से ज़्यादा student भी हो तो many rows of student table चीक है many rows of student table is mapped with many rows of batch table तो इन और के बीच में relationship कैसा हुआ many to many तो जब दो entity के बीच में relationship हो many to many जैसा कि इस case में हो रहा है यह हो गया student और यह हो गया batch तो जो इनके बीच का relationship है वो भी एक table बनेगी जब भी many to many है तो यह जब बीच में table बन जाएगी तो इसके अंदर दोनों की primary किया जाएगी जैसे कि अभी हमने समझा था यहाँ पर batch ID foreign किये है और student ID यानि role number यह यहाँ पर foreign किये तो यह जब बीच में table बन गया relationship एक table बन गया तो इसके बीच में क्या relation हो गया one student कई batches में one batch में कई सारे student तो इस student table की एक row जैसे कि S1 इस intermediate table के कई rows में दिखेगी तो S1 यहाँ पर एक बार है पर इस table में कई बार हो सकता है तो यह one to many relationship हो गया ठीक है संब्या है तो जब many to many relationship होता है तो बीच में हमेशे एक नई table introduce होती है और वो इस relationship को break कर देता है तो इस तरह से हमें cardinality show करनी होती है तो सबसे simple cardinality का rule यह है one to many कर दिया हलाकि इसमें बहुत deep में जाया जा सकता है जैसे हम यहाँ पर बात कर सकते हैं एक city नाम का table है और एक stadium नाम का table है तो यह stadiums है S1, S2 यह city है C1, C2 अब आप बताएए कि हर city में stadium होगा यह ज़रूरी है कोई जरूरी नहीं है तो एक city में एक से ज़्यादा stadium भी हो सकते है एक stadium लेकिन एक ही city में होगा तो one stadium one city में होगा पर one city में many stadiums हो सकते हैं ठीक है पर एक city में zero stadiums भी हो सकते है तो यह जो many है न many में compulsory नहीं है कि अरो पर्इसेपेट करे तो इसमें zero or more भी बोल सकते है zero or more मतलब यह तो एक city में एक भी stadium नहीं है या एक है या दो है कितने भी हो सकते है तो कई बार ऐसा होता है कि participation compulsory होता है तो participation कंपल सरी मतलब मैंने कहा कि जैसे हम बोलें कि एक batch में कम से कम एक student तो हो गई होगा तब तो बैच होगा तो वहाँ पे कहानी अलग हो जाती है तो participation है या नहीं है इस पर भी depend करता है लेकिन मैं फिर बोल रहा हूँ आपसे कि अभी आप अतने detail में मत जाएए पहले एक level को समझेए एक level में आपको जो काम आएगा वो बस ये तीन काम आएगे ठीक है जब ये समझ में आजाए तब हम इतनी बारीकियों के बारे में बात करें ठीक है तो ये होगे हमारा cardinality अब एक example आप इस screen को pause करके इसको अच्छे से पढ़िए और ये एक example है जिसका की आपको ER diagram बना रहा है I hope आपने screen को pause कर लिया होगा इसको आराम से पढ़ लिया होगा अब मैं इसका solution आपको बताने जा रहा हूँ सबसे पहली बात तो ये कि यहाँ पर system क्या कहा रहा है कि a country bus company owns a number of buses तो आप पहले यहाँ पर underline करिए कौन कौन से आपको entities नजर आ रही है तो जब आपने इसको पूरे को पढ़ा तो आपको समझ में आया है कि यहाँ पर एक entity होगी bus, एक होगी route, एक होगी town, एक होगी driver एक होगी stage, एक होगी carriage, इनके बारे में आप information रखना चाहते हैं फिर आप जब इसका ER diagram बनाते हैं तो वो कुछ इस तरीके से बनता है देखिए, अब आप लोगोंने कैसा बनाया, आप उसको देखिए और फिर आप इसको देखिए तो यहाँ पर हमने कहा था कि एक bus, एक से ज़ादा route पे चल सकती है तो एक, सॉरी, मैंने उड़िटा बोल दिया मैं कहारा हूँ, एक route पे एक से ज़ादा busses चल सकती है तो एक route है, अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे मैं लेजे, बहुत सारे towns है यह एक town है, यह एक town है, यह एक town है यह एक town है, बीच में एक और बना लेता है यह भी एक city है, यह सब towns है तो अब कोई bus चलेगी, तो कैसे चलेगी, ठीक है यह मैंने कुछ cities, towns बना लिए अब route कैसा हो सकता है, मैं route बनाता हूँ तो हो सकता है, एक route ऐसा हो यहां से जा रहे है, यहां से जा रहे है, यहां से जा रहे है ठीक है, यहां से जा रहे है, यहां से जा रहे है यह एक route हो सकता है, एक और route में बनाता हूँ और यह route ऐसा है, यह ऐसा गया हो सकता है एक और रूट हो तो हो सकता है वो इस तरीके से जा रहा हूँ यह तो ऐसे करके कई सारे रूट हो सकते हैं जिन पर बस चलेगी तो हो सकता है यह जो अलग-अलग रूट है इस ग्रीन वाले रूट पर बस चलती हो बी वन और बी टू हो सकता है इस पर बी थ्री बस चलती हो हो सकता है इस पर बी फॉर चलती है बी फाइफ चलती है ठीक है तो इस तरीके से अलग-अलग रूट पर बस चलती है हो सकता है किसी टाउन में गैराज हो किसी में नहीं हो तो लेट से इस टाउन में गैराज है हो सकता है इसमें गैराज हो हो सकता है इसमें गैराज हो सभी में गैराज हो यह कोई ज़रूरी नहीं है तो हमने देखा और स्टेजिस हो सकती है stages क्या हो सकती है जैसे कि यह जो green वाला route है हो सकता है यहां से यह बहुत लंबा route है तो यहां से लेकर मैं कुछ अलग color से denote करता हूँ यहां से लेकर और यह route चल रहा है यहां तक यहां तक एक stage है stage 1 कह लिए उसकी बाद फिर यहां से आगे चलेगा तो stage 2 है तो एक पूरे journey में हो सकता है एक से जादा stages हो या एक ही stage में पूरी journey complete होती हो ऐसा भी हो सकता है तो यह आपको scenario दिया हुआ तो आप देख सकते हैं कि एक route में कई सारी stages हो सकती है तो इसलिए route और stage के बीच में one to end relationship है एक route पर कई सारी buses चल सकती है इसलिए one to end relationship है आचा टाउन टाउन एक टाउन में एक से जादा एक टाउन में एक ही garage हो सकता है पर यह भी हो सकता है कि किसी टाउन में कोई garage ना हो तो हम यहां पर क्या बोल सकते है कि one row of town may be associated with zero rows of garage और one row of garage तो zero और one यहां लिखा जा सकता है मतलब कई जगे notation में इसको ऐसे भी लिखते है zero और one अभी मैंने simplicity के लिए इसे one लिखा हुआ है आचा एक garage में कई सारी bus खड़ी हो सकती है तो one to end relationship हो गया एक town है और एक stage है तो एक stage जो है वो कई सारे towns को cover करती है तो one stage is associated with many towns और driver तो एक driver जो है वो एक stage पर होगा लेकिन एक stage पर कई सारे drivers allocated किये जा सकते हैं तो इस तरीक ऐसे हमें ER diagram बनाना होता है और I hope थोड़ी बहुत help आपको इससे मिली होगी अब आप questions पूछेंगे comments के जरीए तो मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूँगा ये मेरे एक प्रयास था लेकिन मैं जानता हूँ कि ये आसान topic नहीं था इसमें बनाने में काफी दिक्कत जाती है अगर आप पहली बार बना रहें तो कई तरह के doubts आते हैं और कई बार तो doubts बड़े बचकाने होते हैं जब मैंने भी सीखना स्टार्ट किया था तो बहुत दिक्कत जाती थी अभी आपको भी ऐसा कोई doubt आता है तो आप बिल्कुल ये मत सोचिए कि वो silly doubt है आप पूछिए उसे पूछेंगे कैसे तो आप मुझे whatsapp भी कर सकते हैं या वीडियो की नीचे comments भी कर सकते हैं जो भी आपकी दिक्कत है आप वो share करिए मैंने जान बूछ कि इसको बहुत deep में नहीं लेके गया हूँ ताकि हम एक surface level पर knowledge पहले बने एक understanding बने उसके बाद हम ER diagram को और depth में लेके जा सकते हैं अब यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे like करें और यदि आपको लगता है कि इस तरह के और वीडियो आप देखने में इंट्रेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को भी subscribe करें www.mysergy.com ये screen पे लिखा हुआ है आप इस website पे जाते हैं तो C का पूरा course मिलता है सारे videos lectures है C++ का course है PHP My School का है Data Structure का है Java का है DBMS का है Programming exercise है Campus Preparations related videos है तो काफी सारे videos इसमें मिल रहे हैं और daily एक नया video इसमें upload होता है तो आप इस website को जबुक माग कर लिज़े और regular visit करें आपको हमेशा कुछ नया content इसमें मिलेगा अज़े ये website में सारे videos हिंदी में हैं और हिंदी में होने के साथ साथ free of cost भी है तो अगर आपको लगे कि ये worth है इसमें बहुत काम की चीज़ें मिल रही है आपको आपकी जरूरत पूरी हो रही है तो आप प्लीज इसको share भी करिये क्योंकि मैं इसे अगर free में provide कर रहा हूँ तो मेरा मकसद यहाँ पर ये है कि सब तक मैं knowledge share कर सकूँ तो अगर किसी को इस वज़े से फायदा पहुचता है तो मुझे बहुत खुशी होगी लेकिन मैं जादा से जादा लोगों तक पहुंचा सकता हूँ वीडियो बनाने में तो अतनी ही महनत लगी लेकिन जादा फायदा तभी है जब जादा से जादा लोगों तक ही पहुंच जाए एक ने देखा या दस ने देखा मेरी महनत तो बराबर लेकिन जादा लोगों ने देख लिया तो मुझे जादा अच्छा लगे अगर आप लोग मुझे कुछ return में देना चाहते हैं तो बस इतना दीजिए कि आप इस वीडियो को share कर दीजिए अगर आपको पसंदा रहा है तो Thank you